अभी तक वनों, जल तथा कोल और पेट्रोलियम के प्रबंधन के बारे में पढ़कर हमने ये जाना कि सिर्फ़ संपोषित प्रबंधन से इन सबको बचाना नामुमकिन है। तो सवाल ये रहा कि करें क्या, और इसका तरीका है फाइव आवर्स का उपयोग, जो आप पहले भी पढ़ चुके हैं, पर एक बार इसे फिर से ध्यान कर लीजिए। रिड्यूस, चीज़ों का जितना हो सके कम उपयोग करना। रिफ्यूज, जिन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है उनका त्याग करना। रीयूज, जिन चीज़ों का पुनः उपयोग हो सके उनका जितनी बार हो सके दोबारा उपयोग करना। जैसे कांच की बोतल का इस्तेमाल होने के बाद उसमें दूध या जल भरकर उसका पुनः उपयोग करना। रिसाइकिल, ऐसी चीज़ें चुनना जो वातावरण में अपघटित हो सकती हो, जैसे प्लास्टिक बैग की जगह कागज़ के बैग का उपयोग करना। रीपर्पस, एक ही चीज़ का उपयोग विभिन्न कार्यों के लिए करना, जैसे प्लास्टिक के पुराने डिब्बों का पौधे के गमले के रूप में उपयोग करना। और भविष्य में हमारे सभी प्राकृतिक संसाधनों के इन तरीकों का इस्तेमाल करके ही बचने की उम्मीद है। ये सारांश है, इसे अपनी कॉपी में लिख लीजिए और इसे भी। यहीं पर ये टॉपिक खत्म होता है। आपको पता है आगे बढ़ने से पहले आपको प्रश्न हल करना है और आपने देखा होगा कि हमने कितनी मज़ेदार बातें सीखी और कितना इम्पोर्टेंट है हमें अपने प्राकृतिक संसाधनों को बचा के रखने का। हमें आशा है आपको इससे समझ में आया होगा और आप इसको अपनी डेली लाइफ में यूज़ भी करेंगे। धन्यवाद।